So guys welcome back to the channel. आज की इस वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे North America के बारे में। तो North America, तो इसको, ये जो North America है ये कॉन्टिनेंट है एक, कौन सा? थर्ड लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट, ठीक है, third largest continent after Asia and Africa, ठीक है। सो इसको हम द न्यू वर्ल्ड नाम से भी जानते हैं। इस कॉन्टिनेंट में कौन-कौन सी कंट्रीज आती हैं? पहले Canada, USA that is United States of America, फिर मैक्सिको, सेंट्रल अमेरिका, फिर आती है जिसे हम वेस्ट इंडीज नाम से जानते हैं, और इसी वेस्ट इंडीज को वेस्टर्न आइलैंड ग्रुप्स भी बोलते हैं। और एक कंट्री और आती है, वो है ग्रीनलैंड। तो ये तो मैं आपको बता ही चुका हूँ कि it is the third largest continent, third largest continent after Asia and Africa. अब इन सेंट्रल अमेरिका में भी कुछ ऐसी कंट्रीज़ हैं जो अभी आपको मैंने बताई नहीं है। वैसे वेस्ट इंडीज़ में भी ऐसी बहुत सारी कंट्रीज़ आती हैं, ग्रीनलैंड में भी बहुत सारे ऐसे छोटे-छोटे आइलैंड्स आते हैं। तो इन सबको मिला के total we have 23 countries and बहुत सारे स्मॉल आइलैंड्स भी हैं। So several small islands including world's largest island that is Greenland. Greenland क्या है? World's largest island, world's largest, दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप, ठीक। इसके अगर हम लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड एक्सटेंट की बात करें तो, तो ये हो जाएगी हमारी लैटिट्यूड जो है 7 डिग्री नॉर्थ से लेके 84 डिग्री नॉर्थ तक, और लॉन्गिट्यूड की बात अगर करें तो 23, 20 डिग्री वेस्ट से लेके 179 डिग्री ईस्ट, ठीक है। इस कॉन्टिनेंट की अगर नॉर्दर्न बाउंड्री हम देखें, यानी कि सबसे ऊपर की जो बाउंड्री है, ठीक है, वहाँ से सिर्फ 500 किलोमीटर दूर है नॉर्दर्न पोल जो हमारा होता है, जो ग्लोब में सबसे ऊपर दिखता है पॉइंट पे, ऐसे सर्किल पे, यहाँ पर, यहाँ से लेके जो North America है, इसका जो एक्सटेंट नॉर्दर्न पोर्शन है, बिल्कुल यहाँ से यहाँ तक की जो लेंथ है इसकी, वो है 300 किलोमीटर्स। सॉरी 300 नहीं, 500 किलोमीटर। बात करें इसकी वेस्टर्न बाउंड्री की, ठीक है, यानी कि यहाँ से जो लेके इसका जो वेस्टर्न पोर्ट, वेस्टर्न पोर्शन है जहाँ पे यूरोप और एशिया लग जाता है, तो ये सिर्फ 10 किलोमीटर अवे है, 10 किलोमीटर्स, ठीक है। यानी कि यहाँ से जो है 10 किलोमीटर में हमारी इंटरनेशनल डेट लाइन आईडीएल ये शुरू हो जाती है, ठीक है, ग्रीनविच लंदन वाला पोर्शन जो है। तो आपको ये भी पता होगा कि North America से हमारी जो है दो, एक तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और दूसरा आर्कटिक सर्किल, ठीक है, तो ये दोनों जो है यहाँ से पास होती हैं, Tropic of Cancer and Arctic Circle both passes through this continent. बात करें इसके 100 डिग्री वेस्ट लॉन्गिट्यूड की, यानी कि जो लाइन है, जो ऐसे लाइन हम नीचे ऐसे ड्रॉ करते हैं ऊपर से नीचे को, इमेजनरी लाइन, वो यहाँ से सिर्फ जो है इसके सेंटर पे है। यानी कि मेरा कहने का मतलब ये है कि जो भी हमारा ये North America वाला कॉन्टिनेंट है, सपोज ये मान लीजिए ऐसे करके है, ठीक है, तो इसके सेंटर से बिल्कुल पास होता है 100 डिग्री वेस्ट लॉन्गिट्यूड, ठीक है, इधर को ईस्ट इधर को वेस्ट, ठीक है। तो हम बेसिकली आईडीएल से डिनोट करते हैं। आईडीएल से इसकी दूरी जो है 10 किलोमीटर है, ठीक है, और यहाँ पे 10 किलोमीटर में कौन सा आ जाता है, 100 डिग्री वेस्ट लॉन्गिट्यूड, ठीक है। अब मैं एक स्टेटमेंट लिखने जा रहा हूँ जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है और वो आप जो है ध्यान से देखिएगा, वो है about 85% population of world ऑफ कॉन्टिनेंट, यानी कि इस पूरे कॉन्टिनेंट की जो है पिचासी परसेंट जो पॉपुलेशन है वो <clears throat> हंड्रेड डिग्री वेस्ट जो मैंने अभी बताया था आपको, उसके ईस्ट में रहती है। ठीक है, हंड्रेड डिग्री वेस्ट जो लॉन्गिट्यूड है उसके ईस्ट में रहती है eighty five percent population of this entire continent. अब बात आती है, आपको ये भी पता होगा कि North America के जस्ट नीचे है साउथ अमेरिका, तो ऐसे करके ये है North America, ये साउथ अमेरिका, तो ये इससे कनेक्टेड है किसके थ्रू? Isthmus of Panama. यहाँ पे पनामा कैनाल भी आता है, ठीक है, तो इस्थमस ऑफ पनामा, इसी इस्थमस को काट के ये पनामा कैनाल बनाई गई है। ठीक है, Panama Canal has been constructed by cutting this isthmus. अब ये जो कैनाल है पनामा कैनाल, ये ज्वाइन करती है कैरिबियन सी को। कैरिबियन सी क्या है बेसिकली, यहाँ और यहाँ, यानी कि North America और साउथ अमेरिका के बीच का जो वाटर है वो है कैरिबियन सी। ठीक है, तो it is the part of Atlantic Ocean and Pacific Ocean. Caribbean Sea जो है पार्ट ऑफ, ठीक है, it is the part of Atlantic Ocean and Pacific Ocean. कौन? Caribbean Sea. चलिए अब बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट स्ट्रेट्स के बारे में, यानी कि जल संधि के बारे में, यानी कि वो पोर्शन, ऐसा पोर्शन जो दो लैंड मास को आपस में सेपरेट करे। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूँ बेरिंग स्ट्रेट। तो ये जो बेरिंग स्ट्रेट है ये कहाँ पर है? नॉर्थ वेस्ट में है इस कॉन्टिनेंट के। नॉर्थ वेस्ट आप समझ रहे हैं, जैसे ये मैंने कंटिनेंट बनाया, ठीक है, थोड़ा सा जूम करते हैं, जैसे ये मैंने कॉन्टिनेंट बनाया इसके नॉर्थ और वेस्ट में, ठीक है, इधर पे, तो ये कौन सा स्ट्रेट हमें देखने को मिलेगा? बेरिंग स्ट्रेट, नॉर्थ वेस्ट में है। ठीक है, ये जो है इसको North America को एशिया से सेपरेट करता है। ठीक है, ठीक है, तो ये बेसिकली क्या है, ये भी एक पूरा लैंड मास है और जो एशिया वाला पोर्शन है वो भी पूरा एक लैंड मास है। तो इसको और एशिया को जो है सेपरेट करता है कौन? बेरिंग स्ट्रेट। ठीक है, अब जो इंटर इंटरनेशनल डेट लाइन है, जो जैसे कि मैंने आपको बताया जो इंटरनेशनल डेट लाइन है, जो लंदन ग्रीनविच से होके गुजरती है, इमेजनरी लाइन है, ठीक है, उसके जस्ट पैरेलल है। क्या? ये जो स्ट्रेट है ना, उसके जस्ट पैरेलल है, यानी कि कहने का मतलब ये कि Bering Strait is parallel to I D L ठीक। फिर दूसरा स्ट्रेट हमारे पास आता है डेविस स्ट्रेट। पहला हमने देखा बेरिंग और दूसरा है डेविस, ठीक है। इसके बारे में आपको बस इतना जानना है कि इट सेपरेट्स ग्रीनलैंड, ठीक है, separates Greenland and Baffin Island. तो जैसे कि मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ कि एक ऐसी चीज़ जो दो लैंड मासेस को आपस में काटती है, आपस में सेपरेट करती है, वो होती है स्ट्रेट। तो वो डेविस स्ट्रेट भी एक ऐसी स्ट्रेट है जो ग्रीनलैंड और बैफिन आइलैंड को आपस में सेपरेट करती है। फिर चलते हैं अपने अगले स्ट्रेट पे जिसका नाम है फ्लोरिडा। फ्लोरिडा स्ट्रेट जो है ये सेपरेट करती है यूएसए और क्यूबा को। यूएसए एक तरफ, क्यूबा एक तरफ, ठीक है, इनको आपस में सेपरेट कौन सा करता है? फ्लोरिडा स्ट्रेट। तो एग्जाम में पूछा जाता है कि यूएसए और क्यूबा को सेपरेट करने वाला कौन सा स्टेट है, तो उसमें आपको ये तीन स्टेट्स के नाम दिए रहेंगे, बेरिंग, डेविस, फ्लोरिडा। तो आपने अगर पढ़ा होगा तो आपको मालूम होगा कि फ्लोरिडा स्टेट एक ऐसा स्टेट है जो कि यूएसए और क्यूबा को आपस में सेपरेट करता है, ठीक है। अब सेपरेट करने के अलावा ये क्या करता है, गल्फ ऑफ मैक्सिको और अटलांटिक ओशियन को भी आपस में कनेक्ट करता है, ठीक है। तो हम लिखेंगे कि it joins Gulf of Mexico and Atlantic Ocean. Basically क्या है, ज्वाइन की बात आ रही है, अभी तक सेपरेट की बात आई थी। ज्वाइन का मतलब ये है कि जो गल्फ ऑफ मैक्सिको है, ठीक है, ये भी एक वाटर बॉडी है, वाटर पोर्शन है, पानी से घिरा हुआ क्षेत्र है, और जो अटलांटिक ओशियन है वो भी एक समुद्र है, ठीक है, बड़ा वाला जो है वाटर बॉडी है। तो आपस में इनको ज्वाइन करना और दो लैंड मासेस को आपस में सेपरेट करना, यही काम होता है स्ट्रेट का, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं यूकेरियन स्ट्रेट की, ठीक है। It connects Gulf of Mexico and Caribbean Sea. तो ये हमने स्टेट्स के बारे में बात कर लिया। चलिए अब कुछ ऐसी बाउंड्री के बारे में बात करते हैं जो कि दो स्टेट्स को आपस में ज्वाइन करती है या सेपरेट करती है, ठीक है। कुछ ऐसी लेक्स हैं, कुछ ऐसी रिवर्स हैं जिनके बारे में मैं बात करने जा रहा हूँ, ठीक है। जैसे कि हमारी ग्रेट लेक है, और एक रिवर का नाम है सेंट लॉरेंस, ठीक है। तो ये जो है ग्रेट लेक और सेंट लॉरेंस रिवर जो है ये बाउंड्री बनाती है यूएसए और कनाडा के बीच में। जैसे ये पूरा का पूरा आपका North America है, ठीक है। तो यहाँ पर कहीं ग्रेट लेक और सेंट लॉरेंस रिवर बहती है जो कि बाउंड्री बनाती है कनाडा और यूएसए के बीच में, ठीक है। इधर कनाडा, इधर यूएसए। अगली रिवर की बात करें तो रिवर का नाम है रियो ग्रैंडे। ये एक रिवर है। इट मेक्स बाउंड्री बिटवीन या it forms boundary between USA and Mexico. USA और मैक्सिको के बीच बाउंड्री क्रिएट करती है ये जो रिवर है रियो ग्रैंडो ग्रैंडे रिवर, ठीक है। अब एक इंपॉर्टेंट फैक्ट कि जो कनाडा है has the largest coast line in the world. Largest coast line. Coast line क्या होती है? कोस्ट लाइन एक ऐसी फिगर है, एक ऐसी लाइन है जो कि मतलब जैसे ये है, जैसे ये कनाडा है तो ये वाला जो क्षेत्र लगता है इधर को ओशियन है, तो सबसे ज़्यादा वाटर बॉडी से शेयर करने वाला लैंड मास या वाला पोर्शन, ठीक है, तो उसको हम बोलते हैं कोस्ट लाइन। तो कनाडा लार्जेस्ट कोस्ट लाइन है वर्ल्ड का, ठीक है। यानी कि कनाडा के पास इतनी सारी बाउंड्री, ऐसी इतनी बाउंड्री है, इतना जो इसका एरिया है वो कोस्ट लाइन, ठीक है, कोस्ट लाइन शेयर करती है, यानी कि पूरा जो है समुद्री तल, समुद्री तट लगता है सबसे बड़ा। अब अगली इंपॉर्टेंट चीज़ है हवाई, हवाई द्वीप आपने नाम सुना ही होगा, हवाई आइलैंड, ठीक है। तो ये जो हवाई आइलैंड है ये एक basically group of volcanic islands है, ग्रुप ऑफ वॉल्केनिक। यहाँ पे बहुत सारे ऐसे पोर्शन है जहाँ पर वॉल्केनोज हैं, ठीक है। तो ये जो है पैसिफिक ओशियन के मिड में है, बीचों बीच में, ठीक है। और ये भी जो है Hawaii island, it is also the part of USA, part of USA. कौन? ये हवाई द्वीप जो कि कहाँ है? मिड ऑफ पैसिफिक ओशियन, ठीक है, it is a part of USA.
आपने नाम तो सुना ही होगा पर्ल हार्बर, जहाँ पर अटैक हुआ था, पर्ल हार्बर। ये जो पर्ल हार्बर है ये हवाई आइलैंड में ही सिचुएटेड है, ठीक है। बात करें North America के हाईएस्ट पॉइंट की तो वो है माउंट मैकिनले, मैकिनले, ठीक है। और ये एक तरीके का क्या है, एक्टिव वॉल्केनो है। अब हमने हाईएस्ट पॉइंट तो देखा ही, साथ में हम लोवेस्ट पॉइंट भी देख लेते हैं इस पूरे कॉन्टिनेंट का। तो वो कहाँ पर होगा, वो है बेसिकली जो यूएसए का कैलिफोर्निया स्टेट है, कैलिफोर्निया वहाँ पर है, ठीक है। और ये जो पोर्शन है जहाँ पर ये लोवेस्ट पॉइंट है, ठीक है, इसको हमने नाम दिया है Death Valley, Death Valley, just because it is the hottest region, ठीक है। पूरे North America का सबसे हॉटेस्ट रीजन है डेथ वैली, और ये कहाँ पर है, कैलिफोर्निया में, जो कि यूएसए में है, ठीक है। अब आपको बताता हूँ ग्रेट लेक्स रीजन, ठीक है। तो ये हमारे पास जो है, ये मैंने जो ड्रॉ कर रखी है, ये पाँच लेक्स हैं हमारे पास, Lake Superior, Lake Michigan, Lake Huron, Lake Erie, Lake Ontario, ठीक है। ये जो है नीचे मैंने लिख रखी है, तो इनका जो है ऐसे कुछ है। और you must be know knowing this fact कि all are fresh water lake, ठीक है, सारे के सारे, अ, ताजे पानी के जो है वाटर है, fresh water. Lake Superior, Lake Michigan, Lake Huron, Lake Erie, Lake Ontario. अब आपको बताऊँ कि इनमें से सिर्फ जो मिशिगन है वो एंटायरली लाइज करता है यूएसए में, और जो बाकी अदर्स हैं, ठीक है, मिशिगन के अलावा जो बाकी अदर हैं, they are shared by both US and Canada, यानी कि इनका जो लोकेशन है ये यूएस और कनाडा में है, ठीक है। मिशिगन को छोड़ दें तो बाकी जो पोर्शन है हमारे पास सुपीरियर, ह्यूरोन, एंटेरियो, ओंटेरियो और एरी, ये सारा का सारा जो है दोनों देश में आता है, कनाडा में भी और यूएसए में भी, ठीक है। यूएसए के अंदर आपको मालूम हो कि यहाँ पे 50 स्टेट्स हैं हमारे पास। अब एक रिवर चिकागो है, ठीक है, जो कि यहाँ लेक मिशिगन लेक से निकलती है, रिवर चिकागो, ठीक है।
एक दूसरा फैक्ट कि Lake Superior is the largest fresh water lake of world, ठीक है। और वोल्टा जो है, Volta is the largest artificial lake of world, ठीक है। Lake Superior is close to iron ore deposits of Minnesota ranges. फिर ये फैक्ट भी देख लीजिए, जो सुपीरियर लेक है यहाँ पे जो मैंने ड्रॉ की थी, ये वाली जो लेक है is connected to Huron by Sault canal और सेंट मैरी कैनाल, ठीक है। फिर Lake Erie is the southern most lake. Lake Erie जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे दिखाया ही, सदर्न मोस्ट लेक है, सबसे बिल्कुल साउथ में जो लेक है वो है एरी, लेक एरी। फिर Lake Ontario and Erie is connected by Welland canal, ठीक है। कौन सी कैनाल से कनेक्ट होते हैं? वेटलैंड कैनाल से, यस। अब इन सब में से स्मॉलेस्ट लेक की अगर बात करें तो वो है लोक लेक ऑन्टेरियो, ठीक है, is the smallest lake among them. और ये जो है हडसन रिवर के थ्रू कनेक्ट है, एराई कैनाल है, वहाँ से ये कनेक्टेड है। हम्म, हम्म, हम्म। ओके, ये हो गया Lake Ontario is the smallest lake among them and it is linked to Hudson River through Erie Canal. Niagara Fall is developed between Lake Erie and Ontario. काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट, नियाग्रा फॉल जो आपने सुना है, ठीक है, वो किसके बीच में है? लेक एरी और ओंटेरियो के बीच में ही है। It is combined hydro electric power generation project of US, ठीक है, combined hydro electric power generation project of US, United States. तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो कि आपको पढ़ लेने हैं यहाँ से, ठीक है। जैसे कि Tennessee Valley is situated here, here the world famous multipurpose Tennessee Valley Authority is established, ठीक है। Its construction not only aimed at producing hydroelectricity but also at controlling floods and providing water for irrigation and improving navigation in the entire river valley. ठीक है, ये जो प्रोजेक्ट है मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट है टेनेसी वैली, ठीक है, ये यहाँ पर सिचुएटेड है, ठीक। और इसका काम क्या है, ना ही सिर्फ, अ, हाइड्रो ज़्यादा से ज़्यादा बिजली प्रोड्यूस करना है, बट ऑल्सो कंट्रोलिंग फ्लड, जो भी तमाम तरह की बाढ़ आती हैं उनको कंट्रोल करने में, ठीक है। और जो वाटर होता है इरिगेशन के लिए, खेती बाड़ी के लिए यूज़ किया जाता है, उसके लिए भी यहाँ से पानी लिया जाता है, ठीक है।
हम्म, बाकी आप ये, बाकी आप ये सब पढ़ लेना कि number of dams have been constructed here like Wilson, Wheeler, Pickwick, Fontana. ठीक है, ये सारे जो हैं डैम्स के नेम हैं। The Greater Lakes are connected to Atlantic Ocean through Saint Lawrence Seaway. ठीक है, Saint Lawrence River flows out of Lake Ontario and drains onto the Gulf of Saint Lawrence, which is a part of Atlantic Ocean. There are many lake ports along the Great Lakes like Hamilton of Canada, Rochester of New York. ठीक है, ये जो, जो दोनों पोर्ट्स हैं ऑन्टेरियो लेक में ही है, हैमिल्टन और रोचेस्टर। फिर देखते हैं कॉलबोन जो कि कनाडा में है। ठीक है, और ये जो कॉलबोन पोर्ट है it is entirely in the Lake Erie. ठीक है, Gary and Chicago both in Michigan Lake of USA, Gary and Chicago port. ठीक है, दुलुथ और Thunder Bay US in Lake Superior. फिर बात है यहाँ पे Lake Superior region is famous for high quality iron ore. जो लेक सुपीरियर है, बेसिकली हम इस पूरे में यही बात कर रहे हैं कि जो हमने अभी आपको वाटर बॉडीज दिखाई पांच, ठीक है, उनमें कौन-कौन से प्रोजेक्ट्स हैं, कौन-कौन से जो हैं इम्पोर्टेंट पोर्ट्स हैं, वो हमने आपको बताया। ठीक है, हम्म, और हमने ये भी बताया कि आपको लेक सुपीरियर जो है यहाँ पर जो है जो लेक सुपीरियर वाला रीजन है that is famous for high quality iron ore. Okay, so you must be knowing this facts. Last fact अब देखिए कि लेक ऑन्टेरियो जो है it is famous for gold mining. ठीक है, यानी कि जो लेक ऑन्टेरियो है वहां पर गोल्ड पाया जाता है काफी ज्यादा। ठीक है, here one of the largest gold mine, world of largest gold mine अब आपको पता चलेगा, वो भी ऑन्टेरियो नाम से है जो कि कनाडा में लोकेटेड है। सो ये देखिए आप important industrial sector of Great Lake region. ठीक है, अब इंडस्ट्रियल सेक्टर देख लेते हैं इन ग्रेट लेक रीजन्स में जो पड़ते हैं, जैसे कि Duluth, Milwaukee, Chicago, Gary, Hamilton, Toronto, Detroit, Akron. ठीक है, ये सारे जो हैं, जैसे कि दुलुथ है, ये वाला जो है दुलुथ, यहाँ पर क्या है, आयरन स्टील सेंटर है। ठीक है, आयरन, और जो मिलवाके और गैरी है ये और ये, यहाँ पर भी आयरन स्टील सेंटर है। शिकागो की बात करें, ये जो शिकागो है ये यहाँ पर है वर्ल्ड्स लार्जेस्ट रेलवे जंक्शन। ठीक है, Largest meat producing centre of USA वो भी यहीं शिकागो में है। ठीक है beef is exported from here अब जो बीफ जो एक्सपोर्ट होता है, वो भी यहीं से होता है। ठीक है it is known as butcher's town ये जो शिकागो है it is known as butcher's town ठीक है also known as smoking town ठीक है, ये सारे फैक्ट्स आपने देखे। एक्रोन में देखते हैं, ये Akron biggest centre of world in manufacturing of synthetic rubber and tyres ठीक है। और ये जो एक्रोन है in south of Lake Erie Erie है, इसके साउथ में है बिल्कुल Akron largest automobile sector of world कहाँ है? डेट्रॉइट में ही है। ठीक है। ये भी बेसिकली इरी लेक इरी के साउथ में ही है डेट्रॉइट ठीक है। Known as automobile capital of world automobile sector of world largest automobile sector of world ठीक है डेट्रॉइट एक्रोन डेट्रॉइट हैमिल्टन की बात करें तो आयरन स्टील सेंटर है यहाँ पे भी। टोरंटो की बात करें तो लार्जेस्ट सिटी ऑफ़ कनाडा ठीक है लार्जेस्ट सिटी ऑफ़ कनाडा तो चलिए अब देखते हैं, अभी हमने बहुत सारे फैक्ट्स देखे जो हमारी पाँच लेक्स थी the great lake reason के नाम से जिसे हम जानते हैं, उसमें कौन कौन से प्रोजेक्ट्स हैं कौन कौन से ऐसे इंडस्ट्रियल एरियाज हैं, वो हमने देखा, ठीक है। सो, अब बात करते हैं यूएसए के बारे में United State of America it was discovered in 1492 by Columbus ये आप सबको पता ही होगा। It is a federal country ठीक है। फेडरल कंट्री मतलब यहाँ पे सेंटर भी होती है स्टेट भी होती है और दोनों के पास अपनी अपनी पावर्स होती हैं दोनों अपने अपने टेरिटोरियल जुडिक्शन में काम करते हैं ठीक है। और इनका अपना दोनों का अपना अपना अपनी सिटीजन सिटीजनशिप होती है दोनों के अपने अपने फ्लैग्स होते हैं ठीक है। और वो जो फिफ्टी कंट्रीज है यूएसए में ही है, आपको पता होगा। इसकी कैपिटल है वॉशिंगटन डीसी ठीक है। और it is the fourth largest country of world after Russia Canada and China. Russia रूस कनाडा और चाइना के बाद में चौथी लार्जेस्ट कंट्री है वर्ल्ड की, कौन सी? यूएसए। इस यूएसए को ही हम डिवाइड करते हैं पचास स्टेट्स में, ठीक है। इसकी जो कैपिटल है वॉशिंगटन डीसी, ये कहाँ पर है? On the bank of river Potomac. IBRD यहाँ पर सिचुएटेड है, International Bank for Research and Development, ठीक है। तो जैसे मैंने आपको बताया कि टोटल स्टेट्स हुई है फिफ्टी, फोर्टी नाइन्थ स्टेट जो बना था वो बना था अलास्का, ठीक है। It was purchased in 1867 from Russia. बिल्कुल रशिया से सटता हुआ जो एक रीजन है लैंडमार्क वो अलास्का है, फोर्टी नाइन्थ स्टेट है, ठीक है। Its capital is Anchorage, Anchorage, ठीक है। किसकी कैपिटल है ये? अलास्का की कैपिटल है। फिफ्टीथ स्टेट जो बना वो हवाई द्वीप बना जो कि पैसिफिक ओशियन पे है।
ठीक है? एरिया वाइज अगर स्टेट्स की बात करें तो अलास्का सबसे बड़ा, उससे फिर छोटा टेक्सास, फिर उससे छोटा कैलिफ़ोर्निया, ठीक है? और कैलिफ़ोर्निया जो है वो मैक्सिमम पॉपुलेटेड है, सबसे ज़्यादा जनसंख्या यहाँ पर, सबसे ज़्यादा लोग रहते हैं कैलिफ़ोर्निया में। उसके बाद मोन्टाना, ठीक है? ये चार एरिया वाइज में आप देख लीजिए। उसके बाद जो है स्मॉलेस्ट स्टेट की बात करें तो वह Rhode Island, smallest island, smallest state है ये यूएसए का, Rhode Island. Mediterranean Mediterranean type of climate is found in California, ठीक है? कैसा मेडिटेरियन टाइप ऑफ क्लाइमेट पाया जाता है। अब देखिए ये कुछ स्टेट्स हैं और इनके कुछ निक नेम हैं, जैसे कि अलास्का को हम किस नाम से जानते हैं, the last frontier. Washington को जानते हैं एवरग्रीन स्टेट, ओरेगन को जानते हैं the sunset state, ठीक है। कैलिफोर्निया को गोल्डन स्टेट, नेवाडा को सिल्वर स्टेट, उता को बी हाइव स्टेट, कैंसस को सनफ्लावर स्टेट। बात करें इलिनियस की तो प्रेरीज स्टेट नाम से जानते हैं। न्यू हैम्पशायर ये हम जानते हैं ग्रेनाइट स्टेट से, अल्बामा को जानते हैं कॉटन स्टेट से। तो ये इनके निक नेम है, ये आपको याद कर लेने। फिर देखिए फ्लोरिडा को हमने जाना सनशाइन स्टेट से, Kentucky blue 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 grass state से, न्यू जर्सी को हम जानते हैं गार्डन स्टेट नाम से, न्यूयॉर्क को जानते हैं एम्पायर स्टेट नाम से, ठीक है। उसी के बाद सिलिकॉन वैली जो है कैलिफोर्निया पर है, ठीक है, सैन फ्रांसिस्को, ठीक है। केप कैनेडी यहाँ पे जो है सैटेलाइट लॉन्चिंग सेंटर है, ये फ्लोरिडा में है Cape Kennedy. Great Salt Lake, it is the third most saline lake of world in Utah state, ठीक है। पचास स्टेट्स हैं, उनमें से कुछ कुछ स्टेट्स के नाम यहाँ पर मैंने आपको मेंशन करवाए, ठीक है। उनमें से ये इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं इनके बारे में। Situated in Great Basin plateau, Great Salt Lake की बात चल रही है। Many rivers drain into this lake, Great Salt Lake में बहुत सारी रिवर्स अपना पानी जो है छोड़ देती हैं यहाँ पे। This lake forms a inland drainage system, ठीक है। Great lake, Great Salt Lake जो है it forms a inland drainage system. अब बात करते हैं माउंटेन्स के बारे में। अपलेचियन, ठीक है, it is the old residual mountain like Mount Aravalli of India, it is on eastern part of USA. इसकी हाईएस्ट पीक है माउंट मिचेल, ठीक है। Blue Ridge mountain, White Mounts, Great Smokies, Great Mounts, all are part of Appalachians. ये जितने भी माउंटेन्स के नाम है सारे के सारे किसका पार्ट है, एपलेचियंस के। एक होता है फोल्डेड माउंटेन जो कि न्यू माउंटेन्स होते हैं, एक होता है रेजिडुअल माउंटेन्स जो कि ये है, जैसे कि हमारा माउंट अरावली है इंडिया का, तो ये बहुत बड़ा माउंटेन रेंज है, ठीक है, अपलेशियंस, जिसके बारे में आपको यहाँ पे बहुत सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स लिखे हुए हैं। Main centre of coal fields Pennsylvania, वो भी यहीं पे सिचुएटेड है, ठीक है। Allegheny plateau and Piedmont plateau both in Appalachians, ये भी इसी का पार्ट है, ठीक है। फॉल लाइन जो है, region in Piedmont plateau area where the rivers make several waterfall is known as fall line, ठीक है। This area in USA is largest region of hydro electricity, hydro electric power, okay. फिर आप देखो Mount Whitney, it is in Rocky Mountain range and is in USA. अब यहाँ पे बात करते हैं प्लेट्यूज के बारे में। तीन इंपॉर्टेंट प्लेट्यूज हम देखेंगे, ग्रेट बेसिन प्लेट्यू, ठीक है, फिर पिडमेंट प्लेट्यू और ओजार्क प्लेट्यू। ग्रेट बेसिन के बारे में जानते हैं। This plateau makes inland water system, ठीक है। Several saline lakes are found here such as Great Salt Lake. This is a inter mountain plateaus between Rocky and Sierra Nevada, ठीक है, ये वहाँ पे जो है एरियाज हैं। पिडमेंट प्लेट्यू की बात करें तो it is an Appalachian region, okay. अभी जो मैंने अपलेशियन बताया था, सबसे इम्पोर्टेंट माउंटेन जिसकी सबसे ऊँची पीक थी, हाईएस्ट पीक माउंट मिसेल, ठीक है। यही सब चीज़ें हैं, याद करने वाली चीज़ें हैं, आपको याद होनी चाहिए। ओजार्क प्लेट्यू के बारे में बात करें तो it is situated between Mississippi and Missouri, ठीक है, ये मिसिसिपी रिवर का नेम है, ओके। फिर डेजर्ट्स देखते हैं, यहाँ पे कौन-कौन से डेजर्ट्स हमें देखने के लिए मिलते हैं। सोनारन, कैलिफोर्निया, मोजेव, ठीक है, एरिजोना। ये जो तीनों नाम है ये तीनों सेम डेजर्ट के नाम है और बेसिकली ये तीनों जो क्या है ट्रॉपिकल डेजर्ट है और ये कहाँ पर है, ये है कैलिफोर्निया में। फिर है एरिजोना जो है कैलिफोर्निया और मैक्सिको दोनों स्टेट्स में।
ये आपसे पूछा जा सकता है कि इस रिवर में, मिसिसिपी रिवर में कौन सा शहर है सिचुएटेड है, हमें पता होना चाहिए न्यू ऑरलियंस, यही मैंने लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। और गल्फ ऑफ मैक्सिमो, मैक्सिको में जब ये अपना वाटर ड्रेन करती है उससे पहले एक बड़ा सा डेल्टा बनाती है, ठीक है, और जिस डेल्टा का नाम है बर्ड फूड डेल्टा। बात करें मिसोसोरी रिवर की, जो इसकी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है, ठीक है, तो it is the longest river of USA as well as North America continent. बात करें मिसोसोरी रिवर की ओरिजिन की, तो ये जो है रॉकी माउंटेन्स, आपने नाम सुना होगा, वहीं पर एक स्टेट है मोनाटा, वहाँ से इसका ओरिजिन होता है मिसोरी रिवर का। इस मिसोरी रिवर के बेसिन में यूएसए के 10 स्टेट्स हैं और कनाडा के 2 प्रोविंस भी हैं, ठीक है। River Mississippi and Missouri together makes the largest river system of the world. ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि लार्जेस्ट रिवर सिस्टम पूछा जाए तो मिसिसिपी एंड मिसोरी है, वो पूरे एंटायर वर्ल्ड का। और एक सिटी है सेंट लुइस सिटी, जो कि सिचुएटेड है जहाँ पर ये दोनों रिवर आपस में मर्ज करती है, मिसिसिपी और मिसोरी, उसके एकदम बिल्कुल कॉन्फ्लुएंस में ये सिटी जो है सिचुएटेड है, ठीक है। अब बात करते हैं ऐसी रिवर्स जो अटलांटिक ओशियन में अपना रिवर, अपना वाटर जो है ड्रेन करती हैं, तो वो है सेंट लॉरेंस रिवर, ठीक है। उसके बाद हडसन रिवर और पोटोमैक। अब देखिए जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है it is called the mother of Canada. Saint Lawrence जो रिवर है it is called the mother of Canada. After Messangy it is the second longest river of Canada, ठीक है। कनाडा की रिवर है ये, इसका ओरिजिन होता है लेक ऑन्टेरियो से, ठीक है। कनाडा और यूएसए के बीच में ये बाउंड्री बनाती है, ठीक है। और busiest inland waterway of North America, जितना भी पूरा ट्रेड वगैरह होता है इसमें ही होता है इनलैंड वाटरवे में, ठीक है। City Quebec in Canada is situated in bank of this river. Saint Lawrence के बैंक में ही सिटी क्यूबेक सिचुएटेड है, ठीक है। This river makes largest estuary of the world. Largest estuary वाली कौन सी रिवर है? वो है सेंट लॉरेंस, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए मदर ऑफ कनाडा भी इसे बोला जाता है। ये सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो आपको मिस नहीं करने हैं। फिर बात करते हैं हडसन की। हडसन जो रिवर है इसका ओरिजिन होता है एपलेशियन माउंटेन से, ठीक है। New York is in bank of this river.
Connected to Lake Erie by Erie Canal, one of the most polluted river of the world. One of the most polluted river of the world कौन सी है? हडसन। ठीक है, ओरिजिन कहाँ से होता है? अपलेशियन से। फिर बात करते हैं पोटोमैक के बारे में। पोटोमैक जो है वॉशिंगटन और फिलाडेल्फिया, ठीक है, ये दोनों जो हमें शहर दिख रहे हैं, सिटी दिख रहे हैं, ठीक है, इसी के बैंक में सिचुएटेड हैं पोटोमैक रिवर के। वॉशिंगटन और फिलाडेल्फिया दोनों जो सिटीज़ हैं ये सिचुएटेड हैं पोटोमैक बैंक रिवर की बैंक में। पहले हमने देखा कि rivers draining into Atlantic Ocean, अब हम देख रहे हैं rivers draining into Pacific Ocean. कौन कौन सी हैं? यूकॉन, फ्रेजर, कोलंबिया, कोलोराडो। ठीक है, यूकॉन की बात करें तो बेरिंग सी में जो है ये पानी अपना छोड़ती है, ड्रेन करती है, which is a part of Pacific Ocean. Bering Sea, वहीं पर हमने बेरिंग स्ट्रेट के बारे में भी बात की थी। It is in Alaska and it forms a delta in Bering Sea. Tiny particles of gold found in this river, Yukon. ठीक है, फिर फ्रेजर की बात करें तो origin from Rocky Mountains in province of British Columbia, that is Canada. Drains into Strait of Georgia near Vancouver city. ठीक है, ये कहाँ पर ड्रेन करती है अपना water? Near Strait of Georgia, जो कहाँ है? वैंकूवर के पास पे है। ठीक है, यहाँ पर ये एस्चुरी बनाती है। कोलंबिया की बात करें तो फ्लोज इन यूएसए। ठीक है, born in British Columbia Canada, largest tributary is river Snake. Columbia की लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी है रिवर स्नेक। सेवरल डैम्स हैं यहाँ पर। ग्रैंड क्यूली जो है one of the largest dam है। Hydro power project of world भी है यहाँ पे। फिर कोलोराडो के बारे में बात करें तो it is born in Colorado plateaus, forms world's most famous and deep gorges known as Grand Canyon. It drains in Gulf of California. Hoover, Hoover Dam is constructed on it. फिर अदर रिवर्स हमें देखने के लिए मिलती हैं मैसिनगे, जैसे longest river of Canada, origin कहाँ से होता है इसका? ग्रेट स्लेव लेक से, and falls in Beaufort Sea, Arctic Ocean पे है। Churchill and Nelson both and them falls in Hudson Bay. ठीक है, ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है जो आपको मालूम ही होने चाहिए। तो चलिए अब आ जाते हैं मिनरल्स पे। मिनरल्स, ठीक है, तो कौन कौन से मिनरल्स यहाँ पे पाए जाते हैं? कोल, ठीक है, कोल के लिए फेमस है अपलेशियन माउंटेन रेंज। ठीक है, पेंसिल्वेनिया इंपॉर्टेंट कोल फील्ड है जो कि यहाँ पे सिचुएटेड है।
आयरन ओर की बात करें तो जो एंटायर जो ग्रेट लेक रीजन है, पाँच लेकों का जो रीजन है, वो पाँचों का जो रीज़न है it is very important for iron steel industry ठीक है, जिसमें कि मेसाबी, क्यूना, मर्केट, ठीक है, ये सब आयरन ओर्स हैं। Mesabi is the largest iron ore. Birmingham is also important iron steel industry of USA and most important iron steel center of USA is Pittsburgh, which is known as iron capital of world. Pittsburgh को क्या बोला जाता है? आयरन कैपिटल ऑफ वर्ल्ड, ठीक है। फिर उसके बाद कॉपर देखते हैं। कॉपर है बिंगम, जो कि उथा पे है। पेट्रोलियम सेंटर की बात करें तो मैक्सिकन गल्फ एरिया, फिर कैलिफोर्निया और then Alaska. जान लीजिए इसके इम्पोर्टेंट पेट्रोलियम सेंटर्स, ठीक है। न्यूयॉर्क पे बाल्टीमोर एंड पिट्सबर्ग में, ठीक है, इसमें कौन कौन सी इंडस्ट्री है यहाँ पर। रोचेस्टर एंड बॉस्टन में, मैसाचुसेट्स में, वॉशिंगटन डीसी में, डेट्रॉइट्स में, न्यू ऑरलियंस में, एक्रोन में, शिकागो में, ये सारी इंपॉर्टेंट इंडस्ट्रीज़ हैं। जैसे गारमेंट एंड केमिकल इंडस्ट्री कहाँ, न्यूयॉर्क में, iron steel industry Baltimore and Pittsburgh में, photography equipments Rochester and Boston में, इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री मैसाचुसेट्स में, ठीक है, printing and publishing industry Washington DC में, ऑटोमोबाइल डेट्रॉइट्स में, oil refinery petrochemical industry New Orleans में, ऑटोमोबाइल और टायर इंडस्ट्री एक्रोन में, शिकागो में है, machinery and steel, railway, locomotives, food processing, railway engine, cast और वुड प्रोडक्ट, ये सारी कहाँ है, शिकागो में, ठीक है। अब देखिए एग्रीकल्चर की बात करते हैं तो यहाँ पे वीट, मेज, ठीक है, ये सब इंपॉर्टेंट है। वीट जो है प्रेरीज रीजन में है। Maize is called corn here, ठीक है। The major corn producing area is in USA which is called corn belt. Maize produce here is use for making biodiesel and feeding animals. Virginia tobacco which is best quality tobacco is produced in USA. तो यहाँ से आपको ये पता चलता है कि जो बेस्ट क्वालिटी टोबैको है वो कौन सा है, वर्जीनिया टोबैको, ठीक है, वो भी यूएसए में प्रोड्यूस किया जाता है। इसके अलावा वीट, मेज तो ये मैं बता ही रहा हूँ, ठीक है। अदर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देख लीजिए। In Katmai National Park a valley of 10,000 smoke found in Alaska. USA is largest importer and consumer of oil, ठीक है, largest importer and consumer of oil कौन सा है, USA. The most famous art aircraft manufacturing centre is at Seattle. Here head office of Microsoft is there. Microsoft का जो हेड ऑफिस है वो भी यहीं पर है।
Los Angeles is in California state. It is known as New Fashion Center. Hollywood is here, which was established in 1887. ठीक है, वर्ल्ड का जो है हॉलीवुड कहाँ पर है? वो यहीं पर है। 1887 में एस्टेब्लिश हुआ था। ठीक है। It is also an aircraft manufacturing centre. San Francisco is called the city of Golden Gate. Kennedy Airport New York में है, is a busiest airport of world. ठीक है। Houston is largest oil refinery of America. Baseball is national sports of USA. ठीक है, बेसबॉल क्या है? नेशनल स्पोर्ट्स है यूएसए का। ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं। ठीक है, Old Faithful geyser, Old Faithful geyser क्या है? It is the largest geyser of world. ठीक है, which is situated in Yellowstone National Park. ठीक है, और ये येलो स्टोन नेशनल पार्क कहाँ पर है? व्योमिंग स्टेट ऑफ यूएसए में। ठीक है, उसके बाद आप देखिए Yellowstone National Park is first national park of world, established in 1872. Here Caldera Lake is there, which is Yellowstone Lake. ठीक है, आपसे जो है एग्जाम्स में यही सब पूछा जाता है कि जैसे कि ये है शिकागो, शिकागो किस नाम से जाना जाता है, तो अगर आपने पढ़ा होगा तो आपको पता होगा कि Chicago is known as smoke city. ठीक है, फिर उसके बाद बात करते हैं hottest, driest and lowest area of North America की। ठीक है, डेड वैली जैसे मैंने आपको बताया था, situated in Great Basin, part of Mojave Desert, temperature reaches to 56 degree Celsius, also known as David Devils of Golf Course. New York is biggest city of USA. It is known as town. It is known as town of town. It is situated in Long Island. Nickname is Big Apple. The American Museum of National History is biggest museum of world in New York. ठीक है, ये सारे इंपॉर्टेंट classnotes हैं जो आपको पता होना चाहिए, और अगर आपको कॉपी करना है तो आप कॉपी कर सकते हैं, यहाँ से लिख सकते हैं। Hawaii island, a group of volcanic island middle of Pacific Ocean, USA. ठीक है, लार्जेस्ट आइलैंड की बात करें तो वो है यहाँ पे हवाई। कैपिटल है इसकी हवाई की Honolulu, which is, which is also an island. ठीक है, Honolulu is known as cross road of Pacific. Mauna Loa is a active volcano in Hawaii island. Per hectare production of sugarcane is maximum in Hawaii. In production of sunflower USA stands first. ठीक है, अब यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि सबसे ज़्यादा शुगर केन, गन्ने का प्रोडक्शन कहाँ किया जाता है वर्ल्ड में, तो वो है यूएसए। ठीक है, The Red River Valley of USA is called bread basket of world. Red River Valley जो यूएसए की है, इसको ब्रेड बास्केट बोला जाता है। ब्रेड बा, ब्रेड बास्केट मतलब यहाँ पे बहुत ज़्यादा वीट प्रोडक्शन होती है। वीट यानी कि जिससे हम रोटी ब्रेड वगैरह खाते हैं, ठीक है, तो इसलिए ब्रेड बास्केट बोला जाता है इसे। तो सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होता है वीट का। कौन सी वैली में? The red river valley में। Mississippi is south southern part is famous for cotton belt, ठीक है। मिसिसिपी जो पोर्शन है, मिसिसिपी मिसोरी दोनों is a southern part, ठीक है, is famous for cotton belt, cotton का प्रोडक्शन होता है यहाँ पे। Mount McKinley is known as Mount Denali which is in Alaska. Mount McKinley को किस नाम से जाना जाता है? माउंट देनाली नाम से जाना जाता है, विच इज़ इन अलास्का, जो कहाँ पर है? अलास्का में है, ठीक है। तो ये देखिए हवाई आइलैंड मैंने आपको बताया था अमेरिका का, यूएसए का, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका का फिफ्टीथ यानी कि सबसे लास्ट वाला जो कंट्री, जो सबसे लास्ट वाला जो स्टेट शामिल किया गया था वो कौन सा था? हवाई आइलैंड। तो ऐसे कुछ इसका स्ट्रक्चर है। यहाँ पे नेकर है, कवाई है, ओहू है, मोलोकाई है, मावी है, लनाई है, कोनलावे है, है? तो ये सब आपको पता होना चाहिए, आपकी नॉलेज में है तो अच्छी बात है, ठीक है। मौना किया, माउंट लियो, ठीक है, इस तरीके से पूरा का पूरा क्या है, हवाई हवाईयन आइलैंड है। तो गाइज यहाँ पे हमने जो है यूएसए जो है वो कंट्री जो है कंप्लीट कर ली है। अब अगली वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे कनाडा के बारे में, ठीक है। तो मिस मत कीजिएगा, और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सो, ये था, और यही classnotes हैं जो कि यूपीएससी वगैरह में करवाए जाते हैं, क्लास में लिखाए जाते हैं, आपको आपके पास हैं। So thank you so much for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। Till then bye.